कलकी अवतारंको म्लेच्छ सहार ब्रह्म एक एक पकार गतिरे विश्व ब्रह्मान्ड शुष्टी करी चन्थ माटी, पानी, अग्नी, बायू, आकास वो सुझ्यमन्डल त्याकटरू प्रतमा शुष्टी हुए यह माना का सुख्म सक्तिरू मानी शरीर सुष्टी हुए ब्रह्मान का दुर्ष्य सक्ति सरीर सबु समयरे आवस्यक करे ब्रह्मान का दुर्ष्य सक्ति सरीर सब बले आवस्यक करे यहीं सक्ति पाईवापाई लोके यह उन्याइक प्रकार देवा देविंक पुजा तथा अध्यात्म कर्म करंदे। ब्रह्म्हां का अदुर्श सक्ति पंच महाभूत मध्य देई विश्योग आसे। पंच महाभूतर सुख्म रूप मानिस सरीर मध्य देई थाए। प्रत्यक प्रकार अध्यात्म कर्म करिवा विध्योग। पंच महाभूतर पुजा नकरी केवलो देवा देवि पुजा प्रभूति करंदे। प्रम्हां का सक्ति पाई परंदे नहाई। पंच महाभूतर असुरी सक्तिकू पाई धाँधि। दिवा रत्री सबु समरे गोटिका परे गोटिये तत्यक उदय होई धाए। जे माता उदायो शमरियताक क्ल рукणतृ. जे अगने ना जी चली से उदायो helped out again, जे पीसाद हमें हमें। जे बायुत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत् भुख्या एंकर सकतिको पाई थांधि। एमानेकद्प्धारा कामना वासना पुर्ण थाए। मत्रमुप्ति और सांति एमाने देवागु अक्यम। तेनु बर्तमान आमवानेकद्पधारा कराजाव थेबा, देवादेविंक पुज्या ओ आध्यातिमक कर्मोफलरे विश्वरे घुर सांती सुष्टिहवारे लागीची ब्रह्मान्द सांती पाइं ब्रह्मो निजे अवतरन करुछन्ती त्यांकु कलकी अवतार बोली कुहा जावची लोकमानांको मनरे एही पंचो महाभूतर सुख्मचित्र न थिवारू लोकमानांको देहदेई ब्रह्मांक सक्ती आसु नाहांती पंचो महाभुत देई अवतराना करूछन्दि, पंचो महाभुतरे शुप्त अवस्तरे थिवा पंचो अदुर्श सक्ती सक्रियो होई उठूछन्दि, शेमाने लोकम्यान का सरीरोकू पिविन्न उपायरे नस्ट करूछन्दि, यहागो म्लेच्छ समहर क्वा जाँचे, द्धानो-ग्यानो बिन्न, यमान अंको पाद्रुभावरू रख्या पाइबा असंभव। के बलो एही गोठिय मत्र उपाय, लोके शरीरो सुष्ता रखीवा, ओ स्आंक्सारीको वईशारीको काज्जेरे सुफळता पाईँ। जय कळेकी भगवान। वीडियोटी की शेयर करन्तु निजब परिवार लुकमानांग पाईं तांका सरीर स्वास्थ्यर उन्नति पाईं तांका स्पिरिच्वालिटी उन्नति पाईं जय कड़की भगवान जय जवन्नाथ